Hello friends, welcome to my channel Toppers Sphere. और आज मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ tangent एंड normal. इसमें हम parabola और circle दोनों का tangent और normal डिस्कस करेंगे। parabola का normal डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि हमें लगता है उस टॉपिक से क्वेश्चन आना नहीं चाहिए। अब इन्होंने tangent से क्वेश्चन पूछा है parabola का, तो circle का tangent डिस्कस कर लेंगे और circle का normal डिस्कस कर लेंगे। tangent थोड़ा सा normal जो है parabola को थोड़ा सा हमें बाहर लग रहा है, सिलेबस में आना नहीं चाहिए। फिर भी जब सिलेबस को हम वाइंड अप करेंगे तो लास्ट में जब conic section ख़त्म करेंगे तो वहाँ पे हम आपको थोड़ा सा डिस्कस कर देंगे parabola का normal. इस टॉपिक से ऑलरेडी क्वेश्चन आ चुका है, ओके। और नोट्स लिखने का ज़रूरत नहीं है आपको। मेरा टेलीग्राम चैनल है ATC_maths, वहाँ से आप PDF download कर लीजिएगा। नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल दूँगा। और 11th 12th का MATHS मैं कवर कर रहा हूँ, और इसके अलावा जो MATHS है या फिर 11th 12th का कुछ पोर्शन है जो ऑलरेडी कवर किया जा चुका है। ये photonics चैनल है, अशोक सर इसको रन कर रहे हैं। आप वहाँ जाके रिमेनिंग फिजिक्स और वगैरह और जो भी है बाकी सिलेबस वो सारा वहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से कवर किया गया है। आप वहाँ जाके बाकी चीज़ों को देखिए, ओके। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ tangent and normal to the parabola, ठीक है। देखो tangent एंड normal में सबसे पहले जो स्टैंडर्ड parabola होता है y² equal to 8x। एक और बात, अगर आपने conic section शुरू से नहीं देखा है तो देख लो, ठीक है। मैं बहुत बेसिक से स्टार्ट किया हूँ और हर चीज़ जो आ सकता है आपके ATC के एग्ज़ाम में उसको मैंने कवर किया है। तो आप स्टार्टिंग से देखो, बीच से मत देखो, है ना, तो बेनिफिट उतना नहीं हो पाएगा। तो पहला क्वेश्चन चलो स्टार्ट करते हैं। आपको स्क्रीन पे विजिबल है, ATC में आ चुका है। The line y equal to 2x plus b is tangent to the parabola y square equal to 8x if, चार ऑप्शंस हमें गिवन है। एक लाइन में आपको लर्न करवाना चाहूँगा कि स्टैंडर्ड parabola जो होता है y square equal to 4ax, इसका जो tangent होता है वो होता है y equal to mx plus a by m, y equal to mx plus a by m। इसको लर्न कर लो, है ना। आप सेम क्वेश्चन को जिम कैलकुलस मेथड लर्न सॉल्व कर सकते हो, लेकिन ये बहुत फास्ट है, बहुत जल्दी हो जाएगा। बस एक लाइन आपको लर्न करना है कि tangent to the standard parabola y square equal to 4ax is y equal to mx plus a by m। M क्या होता है? m तो इस लाइन का स्लोप है और a जो है यहाँ जो parabola में a है वही a होता है। चलो इतना अगर नॉलेज है तो इस क्वेश्चन को देखो कैसे हम लोग सेकंड्स में ख़त्म करते हैं।
हमें क्वेश्चन में गिवन है लाइन जो है y equal to 2x plus b है और जो parabola है y square equal to 8x। पहले parabola गिवन है तो मैं इसको y square equal to 4ax से कंपैरिजन करके a पता कर लेता हूँ। x के साथ जो मल्टीप्लाई है वो 4a है, यहाँ x के साथ जो मल्टीप्लाई है 8 है, तो 4a को इक्वेट कर दिया 8 से, कंपैरिजन किया और a का वैल्यू 8/4 कितना आ गया, 2 आ चुका है, a आ चुका है मेरा। तो अब लाइन इसका जो और लाइन का स्लोप क्या हमें जो लाइन गिवन है y equal to 2x plus b, तो देखो इक्वेशन जो होता है ये तो होता है y equal to mx plus a by m। यहाँ पर क्या होना चाहिए, b must be equal to a by m। B का वैल्यू कितना है, b का a का कितना वैल्यू है 2, और m का वैल्यू, m क्या होता है, देखो y equal to mx plus a by m में यहाँ x के साथ जो मल्टीप्लाई होता है वही m होता है। tangent के इक्वेशन में x के साथ जो मल्टीप्लाई होता है वही m होता है। कब, जब इक्वेशन इस फॉर्म में होगा तो y अकेला एक तरफ, बाकी सब चीज़ दूसरी तरफ, तो x के साथ जो कोएफिशिएंट मल्टीप्लाई होता है वही m होता है। तो मुझे जो लाइन गिवन है y equal to 2x plus b, अगर आप इसको इससे कंपेयर करोगे तो देखो mx 2x, m का वैल्यू क्या आ रहा है 2, तो m की जगह 2 रख दो, सिंपल। तो ये कितना आ गया वैल्यू 1, तो b equal to 1, इसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ऑप्शन डी इसका आंसर हो गया। ओके, एक और क्वेश्चन कर लेते हैं tangent पे बेस्ड। क्वेश्चन स्क्रीन पे देख लीजिए क्या है। If the line 2x minus 3y equal to k touches the parabola y square equal to 6x then the find the value of k। तो देखो हमने कंडीशन लर्न कर रखा है कि अगर parabola y square equal to 4ax है तो उसका जो tangent होता है y equal to mx plus a by m होता है। ठीक है, उसको मैंने लिख दिया। अब यहाँ पे देखिए पहले इन दोनों को कंपेयर करके ये पता कर लेते हैं। 4a 6, 4a equal to 6, a का वैल्यू 6/4, तो आपको दिख गया होगा ये कि ये 3/2 हो जाएगा। और उसके बाद हमें m चाहिए ना, m चाहिए तभी तो a tangent बनेगा। ओके, लेकिन पहले हमें इस लाइन को इस फॉर्म में लाना पड़ेगा, y को अकेला एक तरफ, बाकी सबको दूसरी तरफ। तो इसको हम ऐसे लिखते हैं, -3y को उधर ले गए, 3y और बाकी k को एक तरफ इधर एक साइड ले आए और 3 को इधर ले जाते हैं, तो हो जाएगा 2/3x minus k by 3। अब इस फॉर्म में आ गया, अब कंपेयर कर सकते हैं। तो देखो यहाँ से कंपेयर किया तो m का वैल्यू कितना आ गया 2/3, और a by m का वैल्यू कितना आ रहा है, a by m का वैल्यू आ रहा है -k/3। A का वैल्यू अब इसमें k पता करना है, a हमें पता ही है, m पता ही है, रख दो। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो a के जगह लिख दिया मैंने 3/2 और m के जगह 2/3, तो नीचे वाले 3 को ऊपर ले लिया, -k/3, इस 3 को इधर ले आते हैं तो 3 × 3 × 3 27 और बाई 4 और माइनस साइन को भी इधर ले आते हैं तो k का वैल्यू आ गया -27/4। ओके, tangent के ऊपर एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन है find the equation to the tangents to the parabola y square equal to 9x which goes through the point 4, 10। Diagram बना लेते हैं। COORDINATE_GEOMETRY का क्वेश्चन करते समय डायग्राम जरूर बनाना चाहिए, अगर थोड़ा भी कंफ्यूजन होता है तो डायग्राम बना लेते हैं। और COORDINATE_GEOMETRY मेरा स्ट्रेंथ है, ठीक है। ऐसा क्यों? क्योंकि मैं क्वेश्चन करते समय ना डायग्राम बनाता हूँ, आप भी बनाने का प्रैक्टिस रखो। तो ये इसका इक्वेशन है y square equal to 9x, और tangent जो है, tangent यही होता है जो कर्व को वन पॉइंट पे टच करता है, और साथ में ये पॉइंट जो है, ये जो है एक पॉइंट है 4, 10 से पास कर रहा है। हमें इसका इक्वेशन चाहिए, इसका इक्वेशन तो हमने लर्न कर रखा है ना, ये स्टैंडर्ड parabola है। तो y square equal to 4ax जो parabola होता है उसका tangent होता है y equal to mx plus a by m। इतनी बार हम लोग क्वेश्चन कर रहे हैं, लर्न ही हो जाएगा ना, कंडीशन अभी से लर्न है। अब इन दोनों को कंपेयर किया, a का वैल्यू आ जाएगा 4a equal to 9, a का वैल्यू आ गया 9/4, ये आ गया। चलो ओके, अब यही है tangent. इसमें दो चीज़ है अननोन, एक है m और एक है a। Last two question में हमने यही किया था, a और m पता कर रहे थे। अच्छा, a तो पता हो गया, m पता करना है, ओके। और मैं आपको पहले भी बोल चुका हूँ, क्वेश्चन सॉल्व करना मतलब गिवन कंडीशंस को यूज़ करना। अगर आपने गिवन कंडीशन को यूज़ नहीं किया है तो क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा। तो एक इन्फॉर्मेशन है जिसको अभी तक हमने यूज़ नहीं किया है, कि ये पॉइंट को हमने यूज़ नहीं किया है कि इस पॉइंट से ये tangent पास हो रहा है, और हमारा प्रॉब्लम क्या है, क्या हम पता करना चाह रहे हैं, m का वैल्यू नहीं पता है। अगर इस कंडीशन को यूज़ करेंगे तो ये m का वैल्यू आ जाएगा। तो चलो इस tangent को लिख लेना है, y equal to mx plus a का वैल्यू 9/4 m। अब ये जो tangent है, ये जो लाइन है, ये 4, 10 से पास हो रहा है, तो अगर कोई भी कर्व किसी पॉइंट से पास हो रहा है तो सेटिस्फाई तो करेगा ना। अगर इसमें x के जगह 4 और y के जगह 10 रख दे तो इसको सेटिस्फाई करेगा, रख सकते हैं, ऐसा रख दिया। अब इसमें क्या है, एक ही अननोन है, सॉल्व करेंगे m आ जाएगा। LCM ले लेते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं और थोड़ा अरेंज भी कर लेते हैं। 16m square minus 40m plus n। अब इसको सॉल्व करने के लिए क्या करोगे, या तो श्रीधराचार्य फॉर्मूला अप्लाई करो, x equal to minus b plus minus square root of b square minus 4ac divided by 2a, या फिर मिडिल टर्म स्प्लिटिंग कीजिए। तो आपको पता है, मैं इसका डायरेक्ट सोल्यूशन लिख रहा हूँ। इसको सॉल्व करेंगे तो m का जो आपका वैल्यू आने वाला है वो आने वाला है 1/4 एंड 9/4। अब m का वैल्यू आ गया, बस इसमें m का वैल्यू रखो और आपका आंसर आ जाएगा। तो देयरफॉर ये इक्वेशन ऑफ tangent जो हो जाएगा, अगर m का वैल्यू 1/4 रख दे तो ये आ जाएगा x/4 plus 9/4, और m के जगह 1/4 रखा तो ये हो जाएगा। दूसरा m का वैल्यू 9/4 रखोगे इसमें तो दूसरा इक्वेशन आ जाएगा 9/4x और 9/4, तो 1। ये दो tangent हो गया इस क्वेश्चन। कितना आसान है क्वेश्चन देखो। एक और कॉन्सेप्ट डिस्कस कर लेते हैं रिलेटेड टू tangent, और ये इतना पावरफुल कॉन्सेप्ट है, अगर आप इसी चीज़ को कैलकुलस मेथड से करोगे तो इतना ज़्यादा टाइम लग जाता है, और इस मेथड से इतना फास्ट होता है, बस छोटा सा चीज़ आपको लर्न कर लेना है। और इसका खास बात क्या है, ये पूरे conic में वैलिड है कि अगर मान लो किसी भी कर्व का, चाहे वो circle हो, parabola हो, इलिप्स हो या HYPERBOLA हो, किसी भी कर्व के अगर उसके ऊपर एक पॉइंट दे दिया, फॉर the time being मैं ले रहा हूँ parabola, इस पे एक पॉइंट दे दिया x1, y1, ध्यान रखना conic के ऊपर एक पॉइंट दे दिया और बोला, और इसका इक्वेशन देगा आपको और बोलेगा इस पॉइंट पे आप tangent का इक्वेशन बताओ। क्या क्या कंडीशन बताया, कर्व का इक्वेशन देगा, वो कर्व circle हो सकता है, parabola हो सकता है, इलिप्स हो सकता है, HYPERBOLA हो सकता है, और उसके ऊपर एक पॉइंट दे देगा, बोलेगा उसके ऊपर tangent का इक्वेशन बताओ। कैलकुलस मेथड बहुत टाइम लेगा। कोऑर्डिनेट में क्या करते हैं, उस इक्वेशन के अंदर जहां भी एक्स स्क्वायर प्रेजेंट है उसके जगह x into x1 लिख दो। x1 क्या है, ये जो पॉइंट गिवन है उसका एक्स कोऑर्डिनेट। वाई स्क्वायर के जगह y into y1 लिख दो, x के जगह x plus x1 by 2 लिख दो, y के जगह y plus y1 by 2 लिख दो, x y के जगह x y1 plus y x1 divided by 2 लिख दो। इक्वेशन ऑफ tangent आ गया। छोटा सा एग्जाम्पल करते हैं। मान लो हमारे पास एक parabola है y square equal to 4x, बोला इस पे एक पॉइंट है 1, 2, इस पॉइंट पे tangent का इक्वेशन बताओ। यूं खत्म करेंगे इसको। देखो y square curve में किससे रिप्लेस करना है, y y1, पहली बार तो पूरा लिख देते हैं। और x को किससे रिप्लेस करना है, x plus x1 by 2। अब ये y1 x1 क्या है, जो पॉइंट गिवन उसका x coordinate और y coordinate रख देते हैं। y1 is 2, 2y, ये तो इसे कैंसिल हो गया, 2 इंटू x plus x1 का वैल्यू क्या है 1। अब इसी को 2 से 2 कैंसिल कर दिया, y equal to x plus 1। This is the tangent to the parabola at the point 1, 2। देखो कितना आसान है। तो मैंने आपको क्या बताया, ये जो कॉन्सेप्ट है ये किसी भी conic के लिए वैलिड है, circle, parabola, ellipse, hyperbola. मैंने parabola के लिए डिस्कस कर लिया, अभी तो इलिप्स HYPERBOLA डिस्कस किया ही नहीं। मैं इसी कॉन्सेप्ट को circle में अप्लाई करके दिखाता हूँ। मान लो हमने क्वेश्चन ले लिया कि ये circle है और इसके circle के ऊपर एक पॉइंट है 3, 2 और हमें इस पॉइंट के ऊपर tangent का इक्वेशन पूछ दिया। ठीक है, कुछ नहीं करना, सेम कॉन्सेप्ट। ये हो गया x1, y1, x square को रिप्लेस करो x x1 से, इस बार डायरेक्टली लिख रहे हैं x1 मतलब 3, y square को रिप्लेस करो y y1 से, y1 मतलब 2, x को रिप्लेस करो x plus x1 by 2, x1 क्या है 3 बाई 2, y को रिप्लेस करो y plus y1 by 2, यानी इस y को y1 क्या है 2, और कांस्टेंट में कोई भी चेंज नहीं करते, कांस्टेंट को एज it is छोड़ देते हैं। अब इसको सिंप्लीफाई कर लो और इसको सिंप्लीफाई कर रहे हैं तो 3x minus 3x cancel out, 3x तो कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ 2y है और यहाँ पे 2y है तो ये टोटल 4y हो जाएगा, और बाकी तो कांस्टेंट ही बचे हैं, यहाँ पर -9 और यहाँ पर +4 -3, तो कितना आ गया ये -9 -3, तो माइनस का 12 प्लस 4 तो माइनस का 8, तो वो हो जाएगा ये y equal to 2 या y minus 2 equal to 0। Okay, अभी जो हम लोगों ने मेथड पढ़ा tangent निकालने का, अगर कर्व के ऊपर कोई पॉइंट गिवन है उसके ऊपर tangent निकालने का मेथड पढ़ा, उसका एक और एग्जांपल देख रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा ट्विस्ट करके देख रहे हैं। ठीक है, क्या है, find the point of contact to the parabola this by the tangent this. Point of contact का मतलब क्या है, इसको ऐसे ही पूछ सकते थे, find the point at which this line touches this curve, this line touches this curve. एक parabola है और इस ये tangent है उसका, तो जिस पॉइंट पे इस parabola को टच करेगा उसी को बोलते हैं पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। तो इसका पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट निकालना है, इस लाइन का इक्वेशन हमें गिवन है। इस केस में क्या करना है, आप पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट को x1, y1 assume कर लो। ऑलवेज एक क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ, ये circle में भी हो सकता है, parabola में भी हो सकता है, इलिप्स में भी हो सकता है, HYPERBOLA में भी हो सकता है। हर जगह सेम प्रोसीजर आपको फॉलो करना है। First step, let the point is x1, y1।
ओके, उसके बाद जैसे ही इस पॉइंट को x1, y1 हमने माना, हमें एक क्लिक कर जाना चाहिए कि इसका tangent हम लोग लिखना जानते हैं यूजिंग शॉर्टकट। क्या है, y square को रिप्लेस करो y y1 से और x square को x को रिप्लेस करो x plus x1 by 2 से। इसको जरा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। ठीक, ये हो गया इस tangent का इक्वेशन। हमें पता क्या करना है, x1 y1। क्या tangent कोई कंडीशन ऐसा भी जिसको अभी तक यूज नहीं किया? हाँ है ना, इस लाइन, ये जो लाइन हमें गिवन है इसका भी यूज ही नहीं किया। तो ये लाइन है क्या, इसी का इक्वेशन है, इसी का इक्वेशन है। अच्छा, इसका इक्वेशन एक मैंने खुद से निकाला मैं, और एक क्वेश्चन वाला दिया है, ठीक है, दोनों सेम लाइन का इक्वेशन है। जब भी एक लाइन का दो इक्वेशन मिल जाए, जब भी एक लाइन का दो इक्वेशन मिल जाए तो आप क्या करो, सारे को कांस्टेंट, सारे टर्म्स को एक साइड ले आओ LHS में, और टर्म बाय टर्म आप कोफिशिएंट कंपेयर करेंगे। क्या करना है, जब भी एक लाइन का दो इक्वेशन हमें पता हो तो आपको क्या करना है, सब चीज़ को bring everything to the LHS then compare the coefficient. अब ये करके दिखाते तब आपको पता चलेगा। जैसे ये मेरा इक्वेशन है, सब मैं सबको LHS में ले आता हूँ, तो इसको लिखूंगा 4x minus y plus, sorry ये माइनस 4x हो जाएगा, या सबको RHS में लेके जाते हैं। तो मैं x को पॉजिटिव रखना चाह रहा हूँ, तो 4x minus y y1 plus 4x1 equal to 0। ये मेरा इक्वेशन है जो कि हमने खुद से निकाला, और इसी का इक्वेशन क्वेश्चन वाला दिया है। सबको एक साइड ले आते हैं, 3x minus y plus 2/3 equal to 0। एक ही लाइन का दो इक्वेशन है। आपको इसके बाद क्या करना है, सबको LHS में ले आए, उसके बाद टर्म बाय टर्म आपको कोफिशिएंट कंपेयर करना है। तो यहाँ x का कोफिशिएंट, ओहो ओहो ओहो, ठीक है, x का कोफिशिएंट यहाँ पे 4 है, यहाँ x का कोफिशिएंट 3 है। मैंने इसके x का कोफिशिएंट और इसके x का कोफिशिएंट को रेशियो में रख दिया। इसका y का कोफिशिएंट माइनस y1 और इसका y का कोफिशिएंट कुछ नहीं है तो माइनस, यहाँ मल्टीप्लाई क्या है आप बोल सकते हो -1। यहाँ पे कांस्टेंट टर्म है 4x1 और यहाँ पे 2/3, इस 3 को ऊपर लिख लेते हैं। यहाँ पे तो एक कांस्टेंट है पूरा, यहाँ पर कोफिशिएंट क्या पूरा का पूरा कंपेयर कर दिया, पूरा का पूरा टर्म ही लिख दिया। अब इनको इन दोनों को इक्वेट करो, तो इन दोनों को इक्वेट करोगे तो यहाँ से y1 का वैल्यू क्लियरली हमें दिख रहा है कि ये है 4/3।
y1 आ गया 4/3। अब इन दोनों को इक्वेट करो, इन दोनों को आपको निकल आएगा x1। तो क्या इक्वेट करेंगे, 4x1 by sorry a है पूरा का पूरा, a 2 से 2 कैंसिल, 6x1 equal to 4/3। तो ये x1 का वैल्यू आ जाएगा 4/3 इंटू 6, तो ये 2 से कैंसिल हो रहा है, कर देते हैं 2/9। x1 का वैल्यू 2, हमें x1 y1 ही तो निकालना था, x1 आ गया 2/9, y1 आ गया 4/3, therefore answer is 2/9 4/3। Okay, वापस से प्रोसीजर रिपीट करता हूँ। कभी भी आपको बोल दे कि ए लाइन इस कर्व का tangent है और उसका पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट निकालो या उस कर्व को कहाँ पे वो टच करता है, आप पॉइंट को x1, y1 मानो, शॉर्टकट से उसका tangent का इक्वेशन लिखो, सबको LHS में ले आओ, क्वेश्चन में जो tangent लिखा है उसका भी सबको LHS में ले आओ, और कॉफिशिएंट x का कॉफिशिएंट बाई x का कॉफिशिएंट, y का कॉफिशिएंट बाई y का coefficient and constant by constant लिख के इक्वेट करके आप उनका वैल्यूज पता कर लो। ओके, चलिए, तो हम लोगों ने parabola का tangent डिस्कस कर लिया है, अब circle का tangent डिस्कस कर लेते हैं। देखो circle का tangent ना एक शॉर्टकट तो एग्जिस्ट करता है, लेकिन वो सिर्फ स्टैंडर्ड circle में लगता है, इसलिए मैं आपको शॉर्टकट नहीं बता रहा। मैं बता रहा हूँ ऐसा मेथड जो किसी भी circle के लिए वैलिड है। ओके, तो इससे पहले एक बेसिक आपको बता रहा हूँ जो ऑलरेडी मैं circle चैप्टर में डिस्कस कर चुका हूँ, अगर आपने नहीं देखा है तो जाके देख लो यार। क्या है कि अगर कोई point alpha comma beta given है और एक लाइन का इक्वेशन गिवन है, तो मैं इस पॉइंट से इस लाइन के ऊपर परपेंडिकुलर ड्रॉप किया हुआ है, मैं उसका लेंथ पता करना चाहता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, इस पॉइंट को इस लाइन में लोड कर दो। लोड करने का क्या मतलब है, एक्स कोऑर्डिनेट अल्फा है, वाई कोऑर्डिनेट बीटा है। एक्स के जगह इसमें अल्फा रख दो, वाई के जगह बीटा रख दो, एक्स के जगह अल्फा, वाई के जगह बीटा, बाकी कांस्टेंट को as it is, divided by square root of x का कोएफिशिएंट जो है ए स्क्वायर, वाई का कोएफिशिएंट बी स्क्वायर है ना, इन दोनों का सम के स्क्वायर रूट से डिवाइड कर दो तो आपको लेंथ ऑफ परपेंडिकुलर आ जाएगा। ठीक है, इसको लर्न कर लिया, पहले भी कर चुके हैं। उसके बाद circle में क्या है कि जब भी बोलेगा कि कोई भी लाइन tangent है, आपको सिंपली अप्लाई करना है क्या कि इस सेंटर से इसको मिलाया। आपको पहले भी बोल चुके हैं कि ये जो tangent होता है जिस पॉइंट पे circle को टच करता है वहां से अगर रेडियस को मिलाएंगे तो ये इसके परपेंडिकुलर हो जाता है। आपको सिंपली यूज करना कॉन्सेप्ट, जो ये OM होगा ये किसके इक्वल होगा, OM जो लेंथ होगा ये इस पॉइंट से इस लाइन के ऊपर परपेंडिकुलर लेंथ होगा वो रेडियस के इक्वल होगा, और circle का रेडियस आपको पता रहेगा तो रेडियस के इक्वल कर दो। ठीक है, और उसके बाद इस OM का वैल्यू आप इस फॉर्मूले से कैलकुलेट कर लो। मॉड इसलिए लगाया था कि डिस्टेंस है वो कभी नेगेटिव नहीं होता है। चलिए एक क्वेश्चन के थ्रू इसको समझते हैं। क्वेश्चन है find the value of lambda so that the line 3x minus 4y equal to lambda may touch the circle x square plus y square minus 4x minus 8y minus 5 equal to 0। ठीक, कंडीशन पता करना है कि ये circle उसको टच करे। टच कौन करता है? tangent ही तो टच करता है, है ना। सेकेंड क्या करता है? उसको इंटरसेक्ट कर देता है। टच मतलब एक पॉइंट पर टच करता हुआ निकल जाएगा। तो ये मान लो ये circle है और इसको ये लाइन यहाँ पे टच कर रहा है। इस लाइन के इक्वेशन है हमारे पास 3x minus 4y, lambda को इधर लेकर रख दिया, तो हमें लैम्डा का वैल्यू निकालना है। ओके, ये circle गिवन है। circle का स्टैंडर्ड इक्वेशन आपको याद है, ऑलरेडी हम कवर कर चुके हैं, नहीं देखा है तो circle जाके देखो। X square plus y square plus 2gx plus 2fy plus c equal to 0। ये होता है standard equation of the general equation of the circle. चलो इसे कंपेयर करते हैं, क्योंकि इसमें क्वेश्चन में होना क्या है, इसके सेंटर से परपेंडिकुलर लेंथ अभी आपको बताया OM का वैल्यू होना चाहिए इक्वल टू the R। तो OM हम फॉर्मूले से कैलकुलेट करेंगे, उसके लिए हमें O पता होना चाहिए, circle का सेंटर पता होना चाहिए। circle का सेंटर कैसे कंपेयर पता करते हैं, और रेडियस भी पता होना चाहिए। तो 2g, x का कोएफिशिएंट 2g है, यहाँ x का कोएफिशिएंट -4 है, 2g equal to -4, तो g का वैल्यू -2। उसी तरीके से 2f equal to -8, y का कोएफिशिएंट, तो f का वैल्यू -4 और c का वैल्यू -5 है। तो सेंटर होता है, जो सेंटर जो होता है circle का वो होता है -g minus f। Centre जो होता है वो होता है -g minus f। तो सेंटर क्या हो जाएगा, -g मतलब 2 माइनस f मतलब 4, 2, 4 इस circle का सेंटर हो गया। और रेडियस का भी फॉर्मूला आपको बता रखा, g square plus f square minus c। तो g का वैल्यू 2 का स्क्वायर 4, 4 का स्क्वायर 16 और c का वैल्यू कितना है माइनस 5 कितना हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस, तो स्क्वायर रूट ऑफ 25 भी कितना आ जाएगा 5। तो ये आ गया रेडियस इसका 5। circle का इक्वेशन गिवन होगा, उससे सेंटर रेडियस आपको पता करना पड़ेगा, पहले भी बता चुके हैं, अभी मेथड आपको बताया। अब बस इस फार्मूले में वैल्यू रख दो। OM ए लेंथ कैसे पता चलेगा, इस पॉइंट को इसमें लोड करो, 3 into 2 minus 4 into y के जगह पे 4 minus lambda divided by square root of a square मतलब coefficient of x square, b square मतलब कोएफिशिएंट ऑफ वाई स्क्वायर, इसका modulus, this should be equal to the radius जो हमें गिवन है 5। अब इसको देखो कैलकुलेट कर लेते हैं, 6 minus 16 minus 10 minus lambda और ये क्या हो गया 5 5। मॉडुलस हटाते हैं तो RHS में प्लस माइनस आता है, तो यहाँ मॉडुलस हटाएंगे -10 minus lambda by 5 equal to plus minus 5। अब यहाँ पर लैम्डा का दो वैल्यू आएगा, एक बार प्लस लैम्डा लेके, एक बार प्लस 5 लेके, एक माइनस 5 लेके, -10 minus lambda by 5। एक बार मैं प्लस 5 ले लिया और इसको सॉल्व किया, 25 इधर आ गया 25, तो लैम्डा इक्वल टू आ गया माइनस का 35। एक बार माइनस साइन ले लेते हैं, -10 minus lambda by 5 equal to -5, minus cross multiply किया -25, तो लैम्डा का वैल्यू आ गया 15। तो लैम्डा का दो वैल्यू आ रहा है इसमें -35 एंड 15। आपको इस तरह का circle का कोई भी tangent का बात करें, आपको simply OM equal to R apply करना है। O कैसे पता करते हैं आपको पता है, OM कैसे पता करते हैं पता है, रेडियस कैसे पता करते हैं पता है। इस चैप्टर का लास्ट कॉन्सेप्ट डिस्कस कर लेते हैं, that equation of normal. बिल्कुल आसान है। Equation of normal of the to the circle, circle का normal कैसे कैलकुलेट करते हैं। देखो circle का normal क्या होता है या किसी भी कर्व का normal क्या होता है। normal के केस में मान लो ये इसका tangent है, तो इसी पॉइंट से एक लाइन जो परपेंडिकुलर पास करेंगे वो उसका normal कहलाता है। किसी भी कर्व का normal होता है जिस पॉइंट, उसके लिए एक tangent ड्रॉ करो जिस पॉइंट में normal बोले, और मान लो ये इसका tangent है तो इसी पॉइंट से पास होता हुआ एक परपेंडिकुलर लाइन अगर आप ड्रॉ करेंगे तो उसका normal हो जाता है। circle के केस में स्पेशल क्या है कि ये normal हमेशा सेंटर से पास होता है, ये normal हमेशा सेंटर से पास होता है। मतलब आप इस लाइन का इक्वेशन पता करना चाह रहे हैं तो आपको ऑलवेज एक पॉइंट पता होगा, that is centre of the circle. तो ध्यान रख लो, normal to the circle is always passes through centre of the circle, और साथ में वो tangent के परपेंडिकुलर होता है। तो आपको पता है ना, जब भी कोई दो लाइन परपेंडिकुलर होता है तो उनका स्लोप का प्रोडक्ट -1 होता है। तो यहाँ पर tangent और normal परपेंडिकुलर है। मान लो tangent का स्लोप m1 है और normal का स्लोप m2 है, इन दोनों का प्रोडक्ट क्या हो जाएगा -1। अगर हमें स्लोप ऑफ the normal चाहिए तो slope of the normal is minus m1 को उधर ले गए, -1 अपॉन m1। तो एक पॉइंट मिल गया हमें इस लाइन के ऊपर, इसका स्लोप भी मिल गया। अगर किसी लाइन के ऊपर एक पॉइंट पता है, स्लोप पता है, आप उसका इक्वेशन लिख सकते हो। कैसे, मान लो ये फोर्थ पॉइंट देखो, ये लाइन है जिसका जो x1, y1 से पास हो रहा है और उसका स्लोप m है, तो उसका इक्वेशन होता है y minus y1 equal to m times x minus x1। x1 y1 वो पॉइंट है जहाँ से लाइन पास हो रहा और m उसका स्लोप है। और स्लोप निकालने का बहुत और भी तरीका है। अगर मान लो हमें इक्वेशन ऑफ the line दे दिया, बोला उसका स्लोप निकालो, जैसे दे दिया 2x minus 3y plus 4 equal to 0। बोला इसका स्लोप। तो आपको क्या करना है, कोई भी लाइन दे दे, पहले तो हर चीज़ को जो भी टर्म्स है सबको LHS में ले आओ। मैं यहाँ हर टर्म को LHS में ले आया। तो स्लोप होता है minus coefficient of x divided by coefficient of y, minus sign आपको लेना है, माइनस कोफिशिएंट ऑफ x क्या है यहाँ पर 2 और कोफिशिएंट ऑफ y क्या है -3, तो इस लाइन का स्लोप हो गया 2/3। तो अगर इक्वेशन गिवन है उसे स्लोप निकालना है, minus coefficient of x divided by coefficient of y, लेकिन हर चीज़ को लेफ्ट में लाने के बाद। और दूसरा एक और पॉइंट, अगर हमें किसी लाइन के ऊपर दो पॉइंट गिवन है और उसका स्लोप पता करने बोलता है तो क्या करो, उनके y coordinate का डिफरेंस डिवाइडेड बाय उनके x coordinate का डिफरेंस। लेकिन ध्यान रखना इसके y से अगर इसका y minus किया है तो नीचे में भी इसी के x से इसका x minus करेंगे। ओके, और एक और बात, अगर दो लाइन पैरेलल है तो उन दोनों का स्लोप इक्वल होता है। ये बेसिक्स आपको पता होगा, फिर भी मैंने एक बार बता दिया। एक एग्जांपल देख लेते हैं। देखिए, find the equation of the normal to the circle x square plus y square equal to 5 at point 1, 2। Diagram बना लिया, ये circle है और इस पर एक पॉइंट है 1, 2, इस पर हमें normal चाहिए तो tangent ड्रॉ किया और ये normal, ये सेंटर से पास हो रहा होगा और ये पॉइंट 1, 2 है। हमें इस लाइन का इक्वेशन चाहिए। लाइन के इक्वेशन बहुत तरीके से पता कर सकते हैं। सेंटर पता कर लेते हैं। इस circle का सेंटर आप पता करोगे तो ये 0, 0 होता है, स्टैंडर्ड circle है, circle में जाके देखो। अब इस लाइन के ऊपर दो पॉइंट हो गया तो इक्वेशन पता कर सकते हैं। इक्वेशन क्या होता है, y minus y1 equal to m times x minus x1। Slope कैसे पता चलेगा? स्लोप पता करने के लिए क्या करना है, दो पॉइंट गिवन है, स्लोप पता कर लेते हैं। y2 minus y1 divided by x2 minus x1 इस 0 0 है, x1 y1 0 0, ये 2/1, स्लोप आ गया 2। अब यहाँ रख दो, y1 का वैल्यू 0 ले लेते हैं, 2 y equal to 2x, ये हो गया normal का इक्वेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, find the equation of normal to the circle x square plus y square equal to 2x which is parallel to the line this. Diagram बना लेते हैं, ये circle है, इसको कंपेयर कर लेते हैं इसे, x square plus y square plus 2gx plus 2fy plus c equal to 0। Compare करोगे 2g का वैल्यू आ रहा है -2, कई बार ऐसा काम कर चुके हैं, g का वैल्यू -1, f वाला टर्म है ही नहीं तो f का वैल्यू 0 हो गया, c भी 0 हो गया। तो सेंटर होता है -g minus f, centre होता है -g minus f, तो 1, 0, ये हो गया सेंटर। normal होता है इसी से पास होने वाला लाइन जो कि पैरेलल है इसके। मान लो एक लाइन है, कोई पता नहीं वो कहाँ पे है, लेकिन इतना हमें पता है कि ये इसके पैरेलल है। अच्छा, तो इस लाइन के ऊपर एक पॉइंट दे दिया, हमें कमी किस चीज़ का, स्लोप है, तो इसके पैरेलल लाइन है ना, इसका स्लोप पता कर लेते हैं। तो स्लोप ऑफ normal जो होगा, एन फॉर normal, यहाँ होगा minus coefficient of x by coefficient of y, minus half आ गया स्लोप ऑफ the normal. अब इक्वेशन क्या हो जाएगा, equation of the line passing through point x1, y1 and having slope m होता है y minus y1 equal to m times x minus x1। तो y minus y1 equal to m times x minus x1। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लिया, 2y minus x इधर आके प्लस x प्लस 1 इधर आके माइनस 1, ये आपका रिक्वायर्ड इक्वेशन।